Hi everyone, welcome back to my YouTube channel Rupesh Tech. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Wipro onboarding update के ऊपर। भाई कई लोगों के पास ये डाउट है कि सर हमारी onboarding अब तक नहीं हुई है और हमारी onboarding कब होगी। बहुत सारे लोगों के पास ये डाउट है कि सर हमारी onboarding जो थी वो postponed हो गई थी, नहीं हुई थी, तो अब कब होगी। कई लोगों के पास ये डाउट है कि सर हमारा इंटरव्यू हुआ था लेकिन इंटरव्यू का रिजल्ट नहीं आया। ऐसे ना जाने कितने सारे डाउट है Wipro onboarding को लेकर। तो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपकी जितने सारे डाउट हैं आप हमारे कमेंट सेक्शन में लिख दें। हम क्या करेंगे कि आने वाले जो है वीडियो होंगे उस वीडियो में आपके सारे डाउट को एक एक करके क्लियर करेंगे। फिलहाल चलते हैं हम अपने वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं विल्प के ऊपर। देखिए Wilp phase one, Wilp phase one की जो onboarding थी वो डन हो चुकी है, डन हो चुकी है। अगर कोई इसमें भी वेट लिस्ट, अगर कोई इसमें भी वेट लिस्टेड है, वेट लिस्टेड है तो भाई आपकी onboarding जो है अब पॉसिबल नहीं है, not possible, ठीक है। अगर आपको फिर भी डाउट हो रहा है कि आपकी onboarding नहीं हो पाएगी तो अब आपको क्या करना है, कैंपस हायरिंग टीम को मेल करके पूछ लेना है। Campus hiring team, hiring team को क्या करना है, ईमेल करना है अपने onboarding से related, regarding your onboarding, regarding onboarding कि आपकी onboarding कब होगी। तो ये थी Phase 1 वाले की। फिर हम बात करते हैं Phase 2 के ऊपर कि Phase 2 वालों की क्या होगी। देखिए तो will Phase 2 में जो भी है इनमें कई लोगों को पीजेपी का मेल आया है और इनका पीजेपी जो है प्रोसेस में है, चल भी रहा है, कई लोग कंप्लीट भी कर चुके हैं इन प्रोसेस, ठीक है। और कुछ लोगों का अभी तक मेल भी नहीं आया है, नो ईमेल। तो इनका क्या होगा कि आपकी पॉसिबिलिटी जो है अब बिजनेस रिक्वायरमेंट पे रख दिया गया है। बिजनेस रिक्वायरमेंट जब भी होगी तब आपकी जो है onboarding होगी, ठीक है। तो ये था हमारा Phase 2 के बारे में। इसमें भी ये संभावना है कि जब बिजनेस रिक्वायरमेंट होगी उस वक्त आपका कोई भी पीजेपी नहीं होगा, नो पीजेपी। ना पीजेपी होने के कारण क्या होगा कि डायरेक्ट ज्वाइनिंग होगा, डायरेक्ट ज्वाइनिंग, तो ये था हमारा Wilp Phase 1 और Phase 2 के onboarding update. नेक्स्ट बात करते हैं Elite के ऊपर। अगर बात करें Elite का, तो Elite का onboarding काफ़ी दिनों से रुका हुआ था, approx one year, approx one year से रुका हुआ था, अप्रॉक्स वन ईयर या इससे कम भी हो सकता है, और लेस, लेस देन वन ईयर बोलो, कई लोगों का है, कुछ लोगों का एक साल पुर गया, कुछ लोगों का एक साल से कम है। तो इनकी onboarding जो है रिज्यूम हुई। रिज्यूम कब से हुई? थर्टी दिसंबर से, थर्टी दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू यहाँ से इनकी onboarding जो है रिज्यूम हुई। और ये जो onboarding रिज्यूम हुई वो सिर्फ Phase 1 वालों के लिए हुई, ये हुई Phase 1 के लिए, Phase 1 का, Phase 1 को लिए हुए। तो Phase 1 में कई क्या हुआ, तो Phase 1 में क्या हुआ कि काफ़ी लोगों का onboarding जो है हुआ, onboarding कुछ लोगों का डन है, डन है, लेकिन कुछ लोगों का ज्वाइनिंग अभी नहीं हुआ है, joining not done, not done, ठीक है। तो वैसे कैंडिडेट जिनकी ज्वाइनिंग अब तक नहीं हुई है उनकी ज्वाइनिंग में भी Phase 2 में होगा, मे बी Phase 2 में आपकी ज्वाइनिंग होगी, Phase 2 में। अगर इसमें भी कई लोग ऐसे होंगे जिनकी ज्वाइनिंग postpone कर दी गई होगी, तो वैसे कैंडिडेट जिनकी ज्वाइनिंग postpone कर दी गई उनकी ज्वाइनिंग कब होगी? उनकी ज्वाइनिंग अब फिर से बिजनेस रिक्वायरमेंट के बेसिस पे किया जाएगा, बिजनेस रिक्वायरमेंट, ठीक है। इनमें कई लोगों का ऐसा भी है कि मेल ही नहीं आया, नॉट गेटिंग मेल। भाई मेल ना आने के कारण कुछ और भी हो सकता है कि आप जो हैं सेलेक्टेड ही ना हो, नॉट सेलेक्टेड, ठीक है, ये हो सकता है। तो ये था हमारा Phase 1 का सिनेरियो। फिर हम बात करते हैं Phase 2 के ऊपर। तो Elite Phase 2 का क्या है, Elite Phase 2 देखो भाई, Elite Phase 2 में क्या होने वाला है कि चूंकि onboarding काफ़ी डिले हो चुकी है तो इसमें क्या होगी कि आपकी पीजेपी नहीं होगी, नो पीजेपी, पीजेपी नहीं होगी और डायरेक्ट ज्वाइनिंग होगी, डायरेक्ट ज्वाइनिंग होगी। लेकिन आपकी ज्वाइनिंग कब होगी ये तो सबसे बड़ा सवाल है। तो आपकी ज्वाइनिंग नेक्स्ट क्वार्टर नेक्स्ट क्वार्टर तक हो जाएगी। नेक्स्ट क्वार्टर कहने का मतलब है जनवरी से मार्च के बीच में 2023, इनके बीच में आपकी ज्वाइनिंग पॉसिबिलिटी है कि हो ही जाएगी। ठीक है, उससे भी और नियरेस्ट ले लें तो जनवरी और फरवरी 2023, यहाँ तक आपकी ज्वाइनिंग जरूर हो जाएगी। ठीक है, तो ये था हमारा Elite Phase 2 के onboarding के बारे में। नेक्स्ट, अब जो हमारा लास्ट बच गया है वो Turbo। Turbo के ऊपर क्या होगा, तो आइए हम Turbo के बारे में अब बात करते हैं। भाई अब बात करें Turbo के ऊपर, तो भाई Turbo वाले आपको क्या करना है ना, फेब 2023 तक वेट कर लेना है, यहाँ तक आपको वेट करना है। इनके बाद अगर आपकी onboarding नहीं हो पाती है तो शायद आपको जो है दूसरी अपॉर्चुनिटी देखनी होगी। ज़्यादा दिन तक वेट करना भी आपके लिए सही नहीं होगा, किसी दूसरी कंपनी में आपको अप्रोच करना होगा, approach to another company, approach to other company. Feb 2023 तक वेट करना है। क्यों वेट करना है? तब तक जो है Elite Phase 1 का Phase 1 का onboarding कंप्लीट हो जाएगा। Elite Phase 1 का कंप्लीट होने के बाद मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि उसके बाद Turbo की onboarding होगी। क्यों? क्योंकि Turbo वाले जो हैं एस डी रोल के लिए हायर होंगे और इनकी पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है क्योंकि अभी तक इनकी onboarding हुई नहीं है। Elite का Phase 1 का हो गया, Wilp का भी हो गया, लेकिन Turbo का नहीं हुआ। तो इसके बाद जो है Turbo की ही onboarding होगी। तो आपको क्या है, फरवरी 2023 तक वेट करके देख लेना है, यही होगा। तो ये था हमारा Turbo का सिनेरियो। अब हम बात करेंगे ओवरऑल। तो अब हम ओवरऑल बात करते हैं कि वैसे कैंडिडेट जो वेट लिस्टेड हैं, जिनकी onboarding अभी तक नहीं हुई है, wait listed candidate, wait listed, इनको क्या है ना, अब बस फेब 2023 तक वेट करना होगा, इससे ज़्यादा वेट नहीं करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, स्विच मार लेना है। इसके बाद आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप स्विच कीजिए अनदर कंपनी के लिए, अप्रोच कीजिए अनदर कंपनी के लिए, ये आपके लिए अच्छा होगा। इसमें कई लोग ऐसे हैं जो ये पूछ रहे हैं कि सर अब तक हमको not getting mail of interview, not getting interview mail, इंटरव्यू मेल। तो भाई अभी तक आपको इंटरव्यू का मेल नहीं आया है और आप 2022 पास आउट हैं, तो शायद इसमें आप शॉर्ट लिस्टेड नहीं थे, इसलिए आपको मेल नहीं आया। ठीक है, फिर वैसे कैंडिडेट के बारे में बात कर लेते हैं जिनकी onboarding जो है किसी कारणवश कैंसिल कर दी गई, कैंसिल कर दी गई, तो उनकी onboarding कब होगी? तो उनकी onboarding जो है अब बिजनेस रिक्वायरमेंट के बेसिस पे किया जाएगा। ये बिजनेस रिक्वायरमेंट कब होगी इनका कोई भी ठिकाना नहीं है। तो आपके लिए अच्छा होगा कि आप भी क्या कीजिए, approach to another company, approach to another one, another one. ऐसा ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप हमारे स्क्रीन पे ये स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। इस स्क्रीनशॉट में वैसे कैंडिडेट जिनकी onboarding postponed हुई थी उनको ये बोला जा रहा है कि बिजनेस रिक्वायरमेंट के बेसिस पे जो है आपकी onboarding होगी, लेकिन अब तक जो है onboarding की कोई संभावना नहीं दिख रही है। ठीक है, तो ये हो गया क्या, अब आपको भी वेट करना होगा। तो वेट आप क्यों करेंगे, आपके पास स्किल है, आप मूव ऑन कीजिए, स्किल्स हैं तो आप मूव ऑन कीजिए, दूसरी कंपनी देखिए, आप एक कंपनी के लिए नहीं बैठिए। फिर भी अगर किसी के पास ये डाउट है कि नहीं ये स्क्रीनशॉट गलत है या फिर ऐसा नहीं हो सकता, तो आप मैनेजर कैंपस टीम को मेल करके पूछ सकते हैं, आपकी डाउट जितनी होगी वो क्लियर हो जाएगी। तो ये था Wipro के onboarding update के ऊपर। बाकी आपको wipro onboarding update से लेकर कोई भी डाउट हो या कोई भी इशू हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। आने वाले जो वीडियो होंगे उसमें जितने सारे डाउट होंगे आपके, उन सारे डाउट को हम एक वीडियो के थ्रू क्लियर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि कोई भी अपडेट हो वो सबसे पहले आप तक हमारे द्वारा पहुंचे। So that's all for today, thank you and good bye.